था। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया तिलक जी से संबंधित। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर प्लान से संबंधित है। आप सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो बजट में हमारे वित्त मंत्री ने ये घोषणा की थी, अब इंडिया ना प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर छोटे छोटे स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर टेस्ट करेगी और स्टडी करेगी, ताकि इनका यूज किया जा सके बिजली प्रोड्यूस करने के लिए। पहले मैं आपके बेसिक्स क्लियर कर देता हूँ। स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर का मतलब क्या है, क्या मतलब होता है? देखो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर ना न्यूक्लियर पावर का ना एक इनोवेटिव अप्रोच है। आप कह सकते हो ये जो कन्वेंशनल न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं ना, बड़े बड़े न्यूक्लियर प्लांट लगते हैं, उनके छोटे वर्जन हैं। इन स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर की जो कैपेसिटी है ना, 10 मेगावाट से लेके 10 मेगावाट इलेक्ट्रिकल से लेके 300 मेगावाट इलेक्ट्रिकल तक हो सकता है। आप बोलोगे सर ये मेगावाट यूज करते थे, मेगावाट इलेक्ट्रिकल क्यों बोल रहे हो? मेगावाट देखो आमतौर पर ना थर्मल पावर को इंडिकेट करने के लिए यूज कर लिया जाता है, और मेगावाट इलेक्ट्रिकल मतलब इलेक्ट्रिकल आउटपुट, ये डिफरेंस है, बस बिजली है तो उतनी। तो समझ गए, जो बड़े न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं ना उनकी कैपेसिटी हजार मेगावाट इलेक्ट्रिकल तक होती है, लेकिन छोटे छोटे स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर की जो कैपेसिटी होगी 10 से लेकर 300 मेगावाट इलेक्ट्रिकल के बीच में। फीचर्स की बात करें, ये छोटे छोटे जो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर होंगे ना, साइज बहुत छोटा, ट्रेडिशनल रिएक्टर्स के मुकाबले में साइज काफी छोटा। पार्ट्स जो है ना स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स के, इनको फैक्ट्री में प्रोड्यूस किया जाएगा और जिस जगह पे ये स्टैब्लिश होगा वहां पे उनको असेंबल कर लिया जाएगा। जबकि एक बड़े न्यूक्लियर रिएक्टर को स्टैब्लिश करना बहुत तामझाम लगता है, बहुत कॉम्प्लेक्सिटी होती है। और फ्यूल, इसमें देखो फ्यूल जो है ना वो लो इनरिच्ड यूरेनियम यूज होगा। तो ये हमने बेसिक समझ लिए थोड़े। देखो आज के समय में सिचुएशन ऐसी है, आपको पता है ग्लोबल वार्मिंग काफी तेजी से हो रही है, विभिन्न देशों के ऊपर में प्रेशर है कि आप एमिशंस को कम करो। तो इंडिया फॉसिल फ्यूल से थोड़ा दूर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन एकदम से नहीं जा सकता क्योंकि इंडिया डेवलपिंग कंट्री है, अभी हमें बिजली की आवश्यकता है, अभी इंडिया के पास ज्यादा अल्टरनेटिव नहीं है। इंडिया अल्टरनेटिव खोज रहा है और उसी दिशा में एक प्रयास है ये small modular reactor. Fossil fuel से एमिशन ज्यादा होता है तो उसका अल्टरनेटिव है ये स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर, जिसमें इंडिया काम करना स्टार्ट करेगा। पोटेंशियल रोल क्या हो सकता है? ये देखो एक ना मिडिल मिडिल ग्राउंड सोल्यूशन है। न्यूक्लियर पावर के बेनिफिट्स हैं, लेकिन न्यूक्लियर पावर से रिस्क भी है, कॉस्ट भी ज्यादा आती है। तो एक बीच का सोल्यूशन है कि न्यूक्लियर पावर तो यूज करो लेकिन बड़े रिएक्टर मत बनाओ, आप स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर बनाओ। सरकार कहती है इन छोटे छोटे स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स के ना काफी फायदे हैं, काफी फायदे जैसे सेफ्टी है, कोर साइज छोटा होगा इसलिए रिस्क काफी कम है। इसके अलावा इकोनॉमिक फैक्टर्स मान लीजिए initial cost in small modular reactors की काफी कम है, रिमोट एरियाज में इन्हें आसानी से स्टैब्लिश किया जा सकता है क्योंकि यहाँ से फैक्ट्री में पार्ट्स बना के ले गए और वहां पर जाकर असेंबल कर लिया, तो कंस्ट्रक्शन टाइम बहुत कम है। जैसे एक न्यूक्लियर बड़ा न्यूक्लियर रिएक्टर स्टैब्लिश करना है ना, तो उसे बनाने में ना सात से दस साल का वक्त लग जाता है, लेकिन ये छोटे छोटे स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर स्टैब्लिश करने में टाइम लगेगा सिर्फ तीन से पांच साल के बीच में। इन्वायरमेंटल इंपैक्ट भी ज्यादा नहीं है, छोटे छोटे स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर से कार्बन एमिशन काफी कम होगा, तो कार्बन फुटप्रिंट कम होगा। लेकिन देखो ऐसा नहीं है सब फायदे ही फायदे हैं, चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस सबसे पहले ये जो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर है ना, बार बार इन्हें रिफ्यूलिंग की आवश्यकता होती है, तो न्यूक्लियर मटेरियल को ना बार बार हैंडल करना पड़ेगा, रिस्क उतना ही बढ़ जाता है। और ये जो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर है ना, ये significant amount of plutonium produce करेंगे। प्लूटोनियम आपको पता है वेपन्स में यूज होता है, तो यहाँ से भी रिस्क है। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट है इकोनॉमिक वायबिलिटी कम। देखो कोई चीज़ आप बड़े स्केल पे करते हो ना तो इकोनॉमी ऑफ द स्केल का फायदा होता है, लेकिन सेम चीज़ आप कर रहे हो छोटे स्केल पे कर रहे हो, बल्कि बिजली महंगी प्रोड्यूस होगी। फिर देखो अभी जो फ्रेमवर्क है ना वो न्यूक्लियर रिएक्टर्स के लिए तो हमारे देश में है, बड़े न्यूक्लियर रिएक्टर्स को कैसे मैनेज करना है वो रूल्स एंड रेगुलेशन है, लेकिन स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर के लिए ना अलग से फ्रेमवर्क लाना पड़ेगा। और वैसे जो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स का डिजाइन जो है ना अभी भी डेवलपमेंटल स्टेज पे है, अभी भी सिर्फ शुरुआत के नमूने आए हैं, तो और ज़्यादा चैलेंजेस का पता लगेगा जब देखो ये स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर काम करना स्टार्ट करेंगे। ग्लोबल सिनेरियो की बात करें, बहुत सारे देश जैसे देखो यूएस, रशिया, चाइना, ये ना काफी तेजी से स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं और कुछ ऑपरेशनल एग्जाम्पल्स भी हैं। मतलब रशिया में ना एक फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट है, ऐसा पावर प्लांट जो तैर रहा है, वो छोटा है, स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर के तौर पर काम कर रहा है, लेकिन रशिया भी थोड़ा और चेंजेस लाने की कोशिश कर रहा है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर से संबंधित, अगर यूपीएससी क्वेश्चन पूछे तो आप दे सकते हो। अब लास्ट में क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन देखो आपको अटेम्प्ट करने हैं, बेसिकली तीन क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। पहला।